आज सुभा मदुरही में परियाटर ट्रेन में हुआ बड़ा हादसा लगातार चर्चा का विशय बना हुआ है जिसमें दस लोगों की मौत की पुष्टी हो चुकी है वहीं उत्तर प्रदेश सरकार ने प्रतेक जुम्रतक हैं उनके परिवारी जनों को दो लाख रुपए देने की घोश्रा भी कर दी है इसी बीच आपको बता दें कि इस पूरे ट्रेन हादसे में दो तरह की बाते सामने निकल के आ रही है एक तो ये सबसे बड़ा सवाल हो गया है कि आखिर ट्रेन के अंदर यातरी सिलेंडर कैसे लेकर पहुचे क्योंकि जब हर जगा पे जांच होती है और किसी भी तरह का जो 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 अंदर लेकि जाना सक्त मना होता है तो ऐसे में ट्रेन के अंदर आखिर सिलेंडर कैसे पहुचा और दूसरी और यह भी बात सामने आ रही है कि शायद किसी की बड़ी लापरवाई की वज़ा से ये पूरा हादसा हुआ है हालांकि इस वक्त हम लोग IRCTC के जो रिजिनल ओफिस है गोमती नगर के प्रेटन भवन में वहीं पर खड़े हुए है और अभी हमने अंदर बात की तो यहां के जो प्रवक्ता है उन्होंने बताया कि जो छेत्रिये प्रबंदक है अजित कुमार सिनहा अभी भी वो इस पूरे मामले पर कॉडिनेट कर रहे है जांच परताल कर रहे है और सभी से जानकारी जुटा रहे है कि आखिर हादसे की क्या वज़ा रही और उनका ये भी कहना है कि जब इस पूरे जांच हो जाएगी और ये पता चल जाएगा कि आखिर हादसा किस वज़ा से हुआ है इसके बाद ही वहाँ अपने कोई प्रतिक्रिया भी दे पाएंगे फिलहाल अभी आपको बता दे कि जांच जारी है और यह पता लगाया जा रहा है कि प्रमुख वज़ा कि आ है लेकिन आपको बता दे कि प्रियाटर ट्रेन जो है लखनो उसे रामेशुरम जा रही थी या इसमें शरधालू सफर कर रहे थे लेकि दस लोगों की मौत होना एक बड़ा आंकड़ा है और हेल्प लाइन नंबर भी जारी कर दिया गया है लोग अपने परिवारी जनों को खोजने के लिए हल्प लाइन नंबर भी लगातार कॉल कर रहे हैं लेकिन आज सुभा शनिवार लगभग पांच बचकर 15 मिनट पे पूरा हाथसा हुआ है जैसा कि वीडियो में है कि आग की लपते निकल रही है चीर पुकार कैसे थी और किस वज़ा से पुरा हाथसा हुआ है उसके बाद इस पे एक नया मोड भी सामने आ सकता है तब तक लिए जुड़ी में साथ मैं लखनो से अंजली सिंग राजपूत न्यूज 18